नमस्कार आप मुझे देख रहे हैं MNS News पर देखते हैं कुछ आज की ताजा खबरे ओडियंस ने बीग बॉस को बैन करने की की मांग कहा अश्लील है शो बीते दो तीन दिन से अनसबस्क्राइब कलर बॉइकट बीग बॉस जैसे हैश्टेग त्विटर पर ट्रेड कर रहे है ऐसे हैश्टेग के ट्रेड होने के पीछे बीग बॉस का नया सेट अप है दरसल शो में कुछ बदलाव हुए है सेलिब्रिटी कंटेस्टेंट को अपना बेट शेयर करना है बीग बॉस तेरा में एक लड़का और एक लड़की साथ में बेट शेयर कर रहे है इसी बात पर शो को लेकर लोग भड़क रहे है इरान ने इंस्टाग्राम स्टार को किया कि रफ्तार लगती है एंजी लिला जॉली का डरावना वर्जक सहर तबर पिछले साल उस वक्त सुर्ख्यों में आ गई थी जब उन्होंने प्लास्टिक सरजरी के बाद इंस्टाग्राम अकाउंट पर अपने चेहरे की कई तस्वीरे पोस्ट की थी खबर की मुताग्बिक उस पर इशा निंदा हिंसा भड़काने गलत तरीके से पैसे कमाने और युवाओ को खष्टाचार के लिए प्रेरित करने का आरोप लगा है गोर तलब है कि इरान में सिर्फ इंस्टाग्राम का इस्तवाल करने की इजाज़त है जबकि फेस्बुक और ट्विटर पर पूरी तरह पाबंदी है चिरन जीवी की फिल्म का धमाल 150 करण रुपे के पाल सहीरा नरसिमा रेड़ी ने बॉक्स ऑफिस पर धमाल मचा कर रख दिया है फिल्म दो अक्तुमबर को रिलीज हुई थी बॉलिवुड के महानायक अमिता बच्चन भी फिल् पर भी आप हमारी खबरे देख सकते हैं यूट्यूब पर भी आप हमारी खबरे देख सकते हैं यूट्यूब पर इसे सब्सक्राइब करना ना भूले अब फिल्हाल वक्तों चला है एक ब्रेक का ब्रेक से लोटने के बाद देश और दुनिया की तमाम खबरे देखने के ल झाल झाल